आप सभी श्रोतागण को बिंदु तिवारी का सादर नमस्कार। मेरे YouTube चैनल पर आप सभी श्रोतागण को मैं हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आज के सेगमेंट में मैं आप लोगों के लिए अगस्त कॉम्त का प्रत्यक्षवाद positivism के बारे में बात करेंगे और बताने का प्रयास करेंगे। अभी इससे पहले मैंने आप लोगों को धार्मिक स्तर के बारे में बताया। अब इनका सेकंड आता है तात्विक स्तर। तात्विक स्तर में अगस्त कॉम्त ने बताने का प्रयास किया है कि उस टाइम देखिए एक शक्ति थी तब भी, लेकिन कैसी थी? अदृश्य थी, निराकार थी, उसका कोई आकार नहीं था। लोग पूजा पाठ करते थे लेकिन किसी देवी देवता को मानकर नहीं करते थे, वो निराकार शक्ति की पूजा करते थे जिसका कोई आकार नहीं है, जिसके बारे में वो जानते नहीं थे। वो सिर्फ तात्विक शक्ति पर ही विश्वास करते थे। और यह कैसे थी? अस्थाई थी, ठीक है। उसी टाइम राजा और समाज का उदय हुआ, क्योंकि अब जहाँ राजा और समाज होगा वहाँ किस तरीके की वस्तुएँ, वहाँ भौतिक बात भी आपका आना शुरू हो गया और वहाँ एक दूसरे से इंटरेक्ट करने की अब शुरुआत हो गई और लोग ज़्यादा से ज़्यादा विश्वास उनका एक ऐसी शक्ति जो अदृश्य है, जिसके बारे में किसी को पता नहीं है, ऐसी शक्ति को वो मानते थे। और थर्ड इनका बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेज है वैज्ञानिक स्तर, साइंटिफिक लेवल, जो कि अब तक चल रहा है, आज तक चल रहा है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तीसरी अवस्था यानी कौन सी है? यह कब प्रारंभ हुई? बीसवीं सदी में आरंभ हो गई। और इस स्तर पर क्या बताया गया? वैज्ञानिक सोच पर आधारित ज्ञान को महत्व दिया गया। अब वैज्ञानिक जब सोच कैसी होगी? उस निरीक्षण पर आधारित होगी। जब तक मनुष्य सोचेगा, समझेगा नहीं, कारण नहीं पता करेगा, तब तक वो क्या है, विज्ञान नहीं हो सकता है, वैज्ञानिक नहीं हो सकता है और प्रत्यक्षात्मक आधार नहीं मिल सकता, नहीं प्राप्त हो सकता। किसी भी घटना के पीछे एक वैज्ञानिक सिद्धांत छुपा होता है और उस वैज्ञानिक सिद्धांत को समझने की कोशिश समाजशास्त्री विज्ञान के निम्न चार विधि का मुख्य रूप से पालन करते हैं। चलिए आइए जानते हैं। निरीक्षण, नेक्स्ट आपका प्रयोगात्मक, तुलनात्मक, ऐतिहासिक। बिल्कुल निरीक्षणात्मक यानी ऑब्जर्वेशन। अगर आपको सच में साइंटिफिक तरीके से आपको किसी भी विषय वस्तु के बारे में बताना है, यदि किसी घटना के बारे में बताना है, तो जब तक आप प्रत्यक्ष वहाँ पर नहीं होंगे तब तक आप बिना निरीक्षण किए आप बता नहीं सकते हैं कि ये तथ्य एक्यूरेट सही है। अगर आप वहाँ पर हैं और तब आप बताते हैं किसी को, तभी वो सत्य होगा, तभी वो वैलिड होगा, उसका परिणाम जो होगा बिल्कुल सही होगा। सेकंड, इन्होंने प्रयोगात्मक की बात की यानी एक्सपेरिमेंट की बात की। तो एक्सपेरिमेंट देखिए, अब विज्ञान किस पे आधारित है? प्रयोग पर आधारित है। उसके लिए प्रयोगशालाएं बनाई गई हैं। जब आप किसी चीज़ का प्रयोग करेंगे और प्रयोग करके जो परिणाम आपको प्राप्त होगा वो कैसा होगा? साइंटिफिक होगा, वैज्ञानिक तरीके से किया गया काम होगा। उसमें आपने सोचा होगा, समझा होगा ये कितना सही हो सकता है और फ्यूचर में इसकी उपयोगिता क्या हो सकती है, तभी आप करेंगे। और नेक्स्ट आपका तुलनात्मक यानी कंपैरिजन। अब कंपैरिजन तो जरूरी होता है ना। अब देखिए, एक दूसरे के व्यवहार के बारे में भी जानना है, जब तक आप तुलना नहीं करेंगे तब तक हो ही नहीं सकता है। इसी तरीके से आपके साइंस में भी है, आप तुलना करके अगर किसी चीज़ का रिजल्ट प्राप्त करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर होगा और की अपेक्षा। ऐतिहासिक, अब देखिए विज्ञान की अगर हम बात करें और इतिहास ना आए तो बेकार है। अब इतिहास की बात इसलिए हम करते हैं कि जिस तरीके से आप पुरानी चीज़ें हैं, भाई पुरानी चीज़ों पर आप अध्ययन नहीं करेंगे तो नया आप खोज ही नहीं पाएंगे, आप अध्ययन कैसे करेंगे। अब देखिए फॉर एग्जाम्पल आपके पास थ्री जी था, थ्री जी से फोर जी आया, अब फाइव जी की बात कर रहे हैं तो मतलब फोर जी हमारा पुराना हो जाएगा, फाइव जी तभी तो लॉन्च होगा। तो सेम वही कंडीशन यहाँ पर है। पहले क्या है, पुरातत्व में बहुत सारे हमें पत्थर मिले, उसके बारे में हमने जाना, उस, उससे हमने प्रयोग किया, पत्थर को हमने एक दूसरे पे आ, मतलब अगर घर्षण किया तो उससे क्या हुआ कि चिंगारी निकली, उससे आग आई। तो इस तरीके से हम काफ़ी कुछ खोजना शुरू किए। बहुत सारे हमें आ, क्योंकि ऐतिहासिक शोध के द्वारा हमें बहुत सारे ज्ञान प्राप्त हुए और उस ज्ञान को आगे कैसे बढ़ाना है समाजशास्त्र में, उन सारी चीज़ों के बारे में हमें पता चला। तो ये बहुत ही ज़रूरी है। ऐतिहासिक के इतिहास के आधार पर ही हम कुछ नया ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि पुराना ज्ञान होगा तभी हम नया प्राप्त कर सकते हैं। अब अगस्त कॉन्त ने प्रत्यक्षवाद के सिद्धांत की स्थापना में ज्ञान के तीन स्तरों की बात की है, जिसको लॉ ऑफ़ थ्री स्टेज बोला जाता है। कॉन्ट ने समाजशास्त्र को एक वैज्ञानिक विषय की संज्ञा दी। समाजशास्त्र के अध्ययन का आधार भी वैज्ञानिक होता है। अपने वैज्ञानिक अध्ययन के लिए समाजशास्त्र में समाज के स्थायी तथा गतिशील दोनों क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि कुछ भी स्थायी नहीं है, सब कुछ गतिशील है। अब देखिए समाज, आप बता सकते हैं क्या स्थायी है, क्या गतिशील है। अब देखिए, स्थायी संभव तो है नहीं। मान लीजिए आज मैं आ, कि जा रही हूँ, अभी मैं मार्केट में हूँ, तो क्या मैं वही स्थायी रूप से खड़ी रहूँगी? ये तो संभव नहीं है। और क्योंकि अगर गतिशील नहीं होंगे तो जो हमारा डेस्टिनेशन है हम उसको प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से समाज में भी है। अगर समाज में कोई स्थायित्व तो आ जाएगा, अगर गतिशीलता नहीं होगा तो आगे हम कुछ नया प्राप्त नहीं कर पाएँगे। दोनों क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। उन्होंने यह महसूस किया कि समाजशास्त्र केवल स्थायी अवस्था का ही अध्ययन नहीं करता, बल्कि गतिशील क्रियाओं का भी अध्ययन करता है। इस प्रकार उनका यह मानना था कि सामाजिक घटनाएँ निरंतर घटने वाली घटनाओं पर आधारित होती हैं और ये हमेशा परिवर्तन हो सकती हैं, परिवर्तनशील हैं और इसीलिए इनकी जो प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है वो गतिशील प्रक्रियाओं का समाजशास्त्र में वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन किया जाता है। तो जब कोई भी अध्ययन वैज्ञानिक तरीके से किया जाएगा तो वो अपने आप में उसका जो परिणाम आएगा, रिजल्ट आएगा, उसमें वैधता होगी, विश्वसनीयता होगी और वो हमेशा सही आएगा और वो सबके लिए लाभकारी होगा। तो तर्कपूर्ण कार्य हमेशा करना चाहिए जिससे कभी भी कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। तो चलिए यहीं पर हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। इस वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर करिएगा जो लोग इंटरनेट सेवा से वंचित हैं और सच में जिसको इसकी नीड है। और आप सभी का इतना आदर सम्मान के लिए तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।